मुझे मालूम था कि आज मीटिंग है लेकिन मन में सोचा था कि मुझे शायब भाशन देनी की जरूरत ना पड़े तो मैं भाशन नहीं देती आप से दो शब्द कहती हूँ जो मेरे दिल में है पहली बार मैं गुजरात आई हूँ और पहली बार साबरमती के उस आश्रम में गई जहां से महात्मा गांधी जी ने इस देश की आजादी का संगर शुरू किया था और मैं बता नहीं सकती आपको कि वहां उन पेडों के नीचे बैठे हुए भजन सुनते हुए मेरे दिल में क्या भावना जागी क्योंकि मैंने उन देश भक्तों के बारे में सोचा जिन्होंने जीवन संगर्ष किया जिन्होंने इस देश के लिए अपनी जान दी सब कुछ त्याग कर दिया जिनके बलिदानों पर इस देश की नीव डली है वहां बैठे हुए मन में ये बात आई कि ये देश प्रेम सद्भावना और आपसी प्यार के आधार पर बना है आज जो कुछ देश में हो रहा है उससे दुख होता है और आप सब यहां इतनी तादाद में आये हैं मैं दिल से आपको कहना चाहती हूँ कि इससे बड़ी कोई देश भक्ती नहीं है कि आप जागरुक बने आपकी जागरुकता एक हत्यार है आपका वोट एक हत्यार है लेकिन ये एक ऐसा हत्यार है जिससे किसी को चोट नहीं पहुचानी किसी का दुख नहीं करना किसी का नुकसान नहीं पहुचाना ये एक ऐसा हत्यार है जो आपको मजबूत बनाएगा आपको बहुत गहराई से सोचना पड़ेगा कि ये चुनाव क्या है इसमें आप क्या चुनने जा रहे हैं आप अपना भविश्य चुनने जा रहे हैं फिजूल के मुद्दे नहीं उठने चाहिए जो मुद्दे उठने चाहिए वो ये होने चाहिए कि आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है आप आगे कैसे बढ़ेंगे नौजवानों को रोजगार कैसे मिलेगा महिलाए सुरक्षित कैसे महसूस करेंगी अपने आपको आगे कैसे बढ़ेंगी किसानों के लिए क्या किया जाएगा ये चुनाऊई मुद्दे है और आपकी जाग रुकता ही इन मुद्दों को आगे ला सकती है तो मैं आपसे आग रह करना चाहती हूँ कि सोच समझ के इस बार आप निर्ने लें जो आपके सामने बड़ी बड़ी बाते करते हैं बड़े बड़े वादे करते हैं उनसे पूछिए जो दो करोड रोजगार उन्होंने आपको जिनका उन्होंने आपको वचन दिया था वो रोजगार कहा हैं उनसे पूछिए कि जो पंद्रा लाख आपके खाते में आने थे वो पंद्रा लाग कहां गए जिन महिलाओं की सुरक्षा की बात करते थे उन महिलाओं को किसने पूछा है इन पाथ सालों में सही सवाल करिए इस चुनाओं में आगे आने वाले दो महीनों में आपके सामने तमाम बुंते उचा ले जाएंगे आपकी जाग रुकता ही इस देश को बनाएगी ये आपकी जिम्मेदारी है आपकी देश भक्ती इसी में प्रकट होनी चाहिए तो यहां पे जहां से हमारी अजादी की लड़ाई शुरू हुई थी जहां से गांधी जी ने प्रेम की आवाज उठाई थी सद्भावना की आवाज उठाई थी अहिंसा की आवाज उठाई थी मैं सोचती हूँ यहीं से आवाज उठनी चाहिए जो अपनी फित्रत की बात करते हैं आपके सामने आप उन्हें बताईए कि इस देश की फित्रत क्या है इस देश की फित्रत है कि जर्रे जर्रे में सच्चाई ढूंड के निकालेगी इस देश की फित्रत है कि नफरत की हवाओं को प्रेम और करुना में बदलेगी ये आगाज आप यहां से उठाईए आने वाले दिनों में सही निड़ने लीजिए सही मुद्दे उठाईए सही सवाल करिए क्योंकि ये देश आपका है आपने बनाया है मेरे किसान भाईयों ने बनाया है मेरी बेहनों ने बनाया है जो रोज सुभे शाम मेहनत करती हैं नौजवानों ने बनाया है और किसी ने ये देश नहीं बनाया है ये देश और किसी का नहीं है को समझिए आगे जैसे परेशी ने कहा आजादी की लड़ाई से कोई कम नहीं है हमारी संस्थाएं नश्च की जा रही है जहां देखिए वहां नफरत फैलाई जा रही है और हमारे अप के लिए इस से बड़ी चीज़ कोई नहीं हो सकती कि हम देश की हिपादות करें हम देश के लिए काम करें और देश के विकास के लिए आगे बढ़ें और कट्ते आगे बढ़ें मैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने मेरा यहां स्वागत किया और मुझे यहां बोलने का मौका दिया जैहन